Hello everyone, this is Shubham Singhania from the Singhania groups. फिर से लेकर के आया हूँ एक और वीडियो आप लोगों के लिए द singhania groups के यूट्यूब चैनल पे। अगर आपको वीडियोस अगर यूट्यूब के थ्रू भी नहीं मिल रहे हैं तो आप मेरे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है W W W dot the Singhania groups dot com. वहाँ से अगर आपको कोई भी पॉलिसीज़ के बारे में एडवाइजरी लेनी है तो हमारी एक्सपर्ट की टीम वहाँ पे मिलेंगी आपको। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे डायरेक्टली क्वेरी कर सकते हैं किसी भी कंपनीज के लाइफ इंश्योरेंस या कोई भी तरीके की इन्वेस्टमेंट हो, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे कंसल्टेंसी ले सकते हैं और हमसे डायरेक्ट बाई कर सकते हैं। तो नो इशू, तो मैं अब आगे बहुत चीज़ें नहीं बताना चाहूँगा, आप मेरे वेबसाइट पे विजिट करके बाकी हमसे कांटेक्ट करके आप चीज़ें देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक बहुत अच्छी सी फ़ोटो मिल दिख रही होगी, आपकी फैमिली फ़ोटो। तो यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ एक प्लान है जिसका नाम है HDFC Classic Assure Plus. तो ये HDFC Classic Assure Plus एक ऐसा प्लान है जिसमें आपको एक गारंटीड रिटर्न मिलता है, जो कि आपको डे वन पे जब आप पॉलिसी लेने चलते हैं तो आपको डे वन पे ही पता चलता है कि आपने ये लिमिटेड सम अश्योर्ड का आपने पॉलिसी कराई है। आपके जो एज पर वेरी करता है और अलग-अलग एज पर आपका सम अश्योर्ड वेरी करता है, और इसमें सम अश्योर्ड में आपको गारंटीड रिवर्जनरी बोनस मिलता है जो कि आपके सम अश्योर्ड के बेसिस पे मिलता है। तो हुआ ना ये बहुत ही अच्छा प्लान जिसमें आपको फर्स्ट डे पे, क्योंकि सभी इन्वेस्टर्स जब भी कभी इन्वेस्ट करते हैं, जो रिस्क एपेटाइट जिनमें नहीं है, जो एकदम फ्री होकर के, फ्री माइंड होकर के वो यूलिप में नहीं इन्वेस्ट करते, वो म्यूचुअल फंड में नहीं इन्वेस्ट करते, तो वो इस तरीके के प्लान्स हमेशा खोजते हैं जिसमें उन्हें पहले दिन से ही पता हो कि मुझे एक सिक्योर और सिंपल अमाउंट मुझे मिलता रहे, जिसके बेसिस पे मुझे बहुत ही ईजी वे में वो अमाउंट रिसीव हो और रिलैक्सेशन भी उनको रहती है उन, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा रिस्क एपेटाइट नहीं होता है। तो ऐसे लोगों के लिए बहुत ही अच्छा प्लान है, आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिसका नाम है HDFC Life Classic Assure Plus. तो अब हम आगे बढ़ते हैं, इस, इसके फीचर्स के बारे में जानते हैं। यहाँ पे ब्रोशर्स है, मैंने ब्रोशर से ही बताया है क्योंकि जिससे आपको किसी भी तरीके की कोई भी कंफ्यूजन ना हो और सारी चीज़ आपको प्रोवाइड हो सके। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी है, आप अपने हिसाब से आप प्रीमियम पेइंग टर्म्स चूज़ कर सकते हैं, सात साल का चूज़ कर सकते हैं, दस साल का चूज़ कर सकते हैं, जो भी मुझे अभी आपको अगले स्लाइड में अभी आपको दिखेगा। और इसमें प्लान में सबसे बड़ी खासियत ये है कि आपका किसी भी तरीके का कोई मेडिकल टेस्ट नहीं होता है, बस एक सिंपल आपके क्वेश्चनेयर पूछे जाते हैं जो कि ऑप्शन बेस्ड होते हैं, जिसमें आपको यस नो या क्वेश्चनेयर आप समझ रहे होंगे, यस नो पूछा जाता है और उसके बेसिस पे आपका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया जाता है और इसमें किसी भी तरीके की आपकी कोई भी मेडिकल चेकअप नहीं होती है।
और ये एक साथ ही साथ जो मैंने अभी आपको पहले ही बताया कि आपका जो भी सम अश्योर्ड होता है उस सम अश्योर्ड का एक गारंटीड तीन परसेंट थ्री परसेंट जो होता है वो आपका गारंटीड सम अश्योर्ड का रिवर्जनरी बोनस आप लोगों को मिलता है। और जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आपको डे वन पे पता होगा कि जब ये मैच्योरिटी पूरी होती है तो आपका जो भी सम अश्योर्ड होता है प्लस आपका रिवर्जनरी बोनस जो आपने कमाया है, इन दोनों का कैलकुलेशन होके आपको वो अमाउंट जो मिलती है वो आपकी मैच्योरिटी बेनिफिट होती है। तो हम आगे बढ़ते हैं कि क्या-क्या हमारे इसमें इस प्लान के बारे में अब अंदर डिटेल में जानते हैं और क्या-क्या बेनिफिट्स इस प्लान में हमें मिलेगा और क्या-क्या हम इसमें मैच्योरिटी बेनिफिट या डेथ बेनिफिट हमें मिलता है, वो सारी चीज़ हम देखते हैं। अब यहाँ पे की फीचर अगर हम देखते हैं, अगर हम यहाँ पे की फीचर देते हैं, देखते हैं इस प्लान का, तो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा कि इस की फीचर में आपका लिमिटेड प्रीमियम पेइंग टर्म है। आपका सात साल इस प्रीमियम पेइंग टर्म आप चूज़ कर सकते हैं या दस साल चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा कि आपका पॉलिसी टर्म, जब जो भी आपका रिस्क कवर है, जो भी आपका लाइफ कवर है, वो आपका पॉलिसी टर्म तक मेंटेन करता है। और दूसरी एक और चीज़ है कि जब जो भी आपका रिस्क कवर है वो आपका पॉलिसी टर्म तक मेंटेन करता है और उसके बीच अगर कभी भी आपकी डेथ होती है या कुछ भी होता है तो आपके नॉमिनी को जो भी सम अश्योर्ड अमाउंट है या आपका जो भी ten times of annualise premium या एक सौ पाँच percent, one zero five percent of total premium paid, इन तीनों में से जो भी हायर अमाउंट होती है वो आपके नॉमिनी को मिल जाती है। तो यहाँ पे की फीचर मैं पहले ही बता रहा हूँ कि जो भी आपका की फीचर यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे की फीचर आपका लिमिटेड प्रीमियम पेइंग टर्म है और इंश्योरेंस कवरेज रहता है जो कि पूरे पॉलिसी टर्म तक, जैसे आपने जो भी पॉलिसी टर्म लिया, बीस साल का लिया, पंद्रह साल का लिया, तो जो भी टाइम का लिमिट का आपने जो पॉलिसी टर्म लिया, अगर आपने वो पूरे पॉलिसी टर्म तक आपका डेथ बेनिफिट कवर करता है। आपको गारंटीड रिवर्जनरी बोनस मिलते हैं जो कि सम अश्योर्ड का तीन परसेंट होता है। और इसमें आपकी जो अंडर राइटिंग मिलती है, मतलब कि आपका जो इंश्योरेंस होता है, वो जो इंश्योरेंस होता है उसमें कोई भी मेडिकल टेस्ट नहीं होता है। एस एम क्यू बेस, मतलब जो ऑप्शनल बेस यस और नो आपको क्वेश्चनेयर एक भरने पड़ते हैं, उसके बेसिस पर आपकी पॉलिसी इशू हो जाती है। अब हम आते हैं एलिजिबिलिटी पर कि इस पॉलिसी को लेने के लिए हमारी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं आप जो आप पॉलिसी टर्म ले सकते हैं वो दस साल की, पंद्रह साल की या बीस साल की चूज़ कर सकते हैं कि आपका जो लाइफ कवर कितने तक मेंटेन करेगा। मतलब कि प्रीमियम पेइंग टर्म आप सात साल दे करके दसवें पे लेना चाहते हैं या सात साल दस साल दे करके आप पंद्रहवें पे लेना चाहते हैं या दस साल और दे करके आप बीसवें साल पे लेना चाहते हैं, तो जितना आपका टर्म होगा उतना आपका रिस्क कवर भी मेंटेन होगा। अब देखते हैं मिनिमम एंट्री एज और मैक्सिमम एंट्री एज। अगर आप दस सात पी पी टी की और दस सात दस की पॉलिसी करते हैं कि सात तो आपका पी पी टी हो गया और पॉलिसी टर्म आपका पी टी जो है वो आपका दस साल हो गया, दसवें पे मेच्योरिटी, तो आपको आठ साल का मिनिमम एंट्री एज आठ साल और मैक्सिमम पचपन साल है।
वही आप दस सात पंद्रह या दस पंद्रह का प्लान जब आप चूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि वहाँ पे आपको जो पॉलिसी है वो आपकी पॉलिसी आपकी मिनिमम जो है आपका तीन साल की एंट्री एज होती है और मैक्सिमम सिक्सटी की होती है। और वही आप दस साल और बीस का करते हैं तो आपको तीस दिन, जो कि लगभग एक महीना बच्चे के नाम पे भी इस पॉलिसी को करा सकते हैं, जिसकी मैक्सिमम जो एंट्री एज है वो पचपन साल हो सकती है। तो यहाँ मैक्सिमम मैच्योरिटी एज बताया गया कि मतलब जो भी अगर आप कोई पॉलिसी लेते हैं तो मैक्सिमम मैच्योरिटी एज क्या होगी, अगर दस साल सात दस की ले रहे हैं तो मैक्सिमम सिक्सटी फाइव की ईयर्स में उसको वो मैच्योर हो जाएगी। और वही सात पंद्रह, दस पंद्रह या दस और बीस इस वाले आप पोर्शन पे अगर लेते हैं, इस वाले पे अगर आप लेते हैं तो इस पे आपका सेवेंटी फाइव ईयर्स आपकी मैक्सिमम एज होगी। अब मिनिमम सम अश्योर्ड देखते हैं कि कितना मिनिमम सम अश्योर्ड आप ले सकते हैं अगर इस एज में हैं तो, इस पॉलिसीज़ में। तो ये आपके मिनिमम सम अश्योर्ड है। और सम अश्योर्ड अमाउंट आप को जब प्रीमियम कैलकुलेट कराएंगे तो आपकी एज के अकॉर्डिंग आपका सम अश्योर्ड कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो वो आपके डिपेंड करता है कि आपके एज पे और आपके मेडिकल क्वेश्चनेयर पे डिपेंड करेगा कि आपका कितना सम अश्योर्ड होता है, जो कि मैक्सिमम सम अश्योर्ड जिसमें आपका बीस लाख तक भी चला जाता है आपके एस एम क्यू बेस्ड पर। तो वो मैक्सिमम की कोई अंडर राइटिंग नहीं है, जितना भी आप बोर्ड अप्रूवल मिले आपको मैक्सिमम सम अश्योर्ड आपके प्रीमियम पे पेइंग टर्म और आपके प्लान चूज करने पे होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि प्रीमियम क्या कैसे हम लोग सेलेक्ट करते हैं। अगर आप एनुअली प्रीमियम सेलेक्ट करते हो, एनुअल प्रीमियम मोड सेलेक्ट करते हो तो मिनिमम आपकी जो प्रीमियम वो बारह हज़ार रुपये होती है। अगर आप हाफ ईयरली सेलेक्ट करते हो तो मिनिमम सिक्स थाउजेंड है, और quarterly करते हैं तो आपका जो मिनिमम इंस्टॉलमेंट प्रीमियम तो वो तीन हज़ार रुपये, और monthly करते हैं तो आपका वन थाउजेंड रुपीज़ आता है। और मैक्सिमम की आपको ही पता है कि कोई लिमिट नहीं है, वो बोर्ड ऑफ अप्रूवल पे होते हैं। अब बोनस पे आ जाते हैं कि क्या बेनिफिट्स हमें मिलते हैं। बोनस में जैसा मैंने बताया कि जो भी बोनस है वो आपका रिवर्जनरी बोनस आपको गारंटेड मिलता है, जो कि तीन परसेंट आपका सम अश्योर्ड पर गारंटेड रिवर्जनरी बोनस जब तक आपका प्रीमियम पेइंग टर्म होगा। ये ध्यान रखने वाली बात है, जो भी आपका प्रीमियम पेइंग टर्म है, जब तक आप प्रीमियम पे कर रहे हो तब तक आपका रिवर्जनरी बोनस आपको मिलता रहेगा तीन परसेंट के रेट से। अगर आपको पढ़ना हो तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, ये सारी चीज़ आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको रिवर्जनरी बोनस के साथ साथ आपको टर्मिनल बोनस भी आपका ऐड होके मिलता है, जो कि कंपनी समय समय पर डिक्लेयर करती है। तो आपको ये है कि मैच्योरिटी अमाउंट जो भी आपको मिलेगी वो आपकी सम अश्योर्ड के साथ साथ आपका रिवर्जनरी बोनस और आपका जो भी आपका टर्मिनल बोनस, पूरे बोनस के कैलकुलेशन के साथ जो भी अमाउंट होगी वो आपको मैच्योरिटी बेनिफिट मिलेगी। तो ये अगर आपको जानना है तो आप बहुत आराम से हमारी एक बीआई रिपोर्ट निकलती है। जब भी आप कोई पॉलिसी लेते हो तो बीआई रिपोर्ट में इलस्ट्रेशन में आपको आसानी से पता चल जाता है कि अगर हम आप इतने का प्रीमियम पे कर रहे हो इस एज पे तो आपका सम अश्योर्ड कितना मिलेगा और आपको, आपको मैच्योरिटी बेनिफिट कितना मिलेगा। तो यहाँ पे हम बेनिफिट पे आगे देखते हैं, आपको दिख रहा होगा कि मैच्योरिटी बेनिफिट सर्वाइवल पे आपको जो मैच्योरिटी बेनिफिट मिलती है वो मैच्योरिटी बेनिफिट आपका जो सम अश्योर्ड होता है, प्लस आपने जो भी बोनस एक्रूट किए हैं, चाहे वो रिवर्जनरी बोनस हो और साथ ही साथ आप टर्मिनल बोनस, वो सारे बोनस आपके ऐड होकर के वो आपको मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है। अब हम आते हैं डेथ बेनिफिट पर, जो कि सबसे बड़ा आपका आ, वो सभी का मेजर पॉइंट होता है कि अगर डेथ हो गई बाई चांस तो हमें कितना मिलेगा। तो यहाँ पे देखते हैं डेथ बेनिफिट में कितना मिलेगा। डेथ बेनिफिट अगर आपको मिलता है तो आपका जो सम अश्योर्ड आपका ten times of annual premium या 105% आपका प्रीमियम। सपोज करिए कि आपका सम अश्योर्ड 10 लाख रुपए है और आपका जो एनुअलाइज प्रीमियम है वो आपका सपोज करिए थर्टी थाउजेंड है। अगर वो आपका थर्टी थाउजेंड है, थर्टी थाउजेंड है तो वो आपका तीन लाख रुपए आपका तीन लाख रुपए आपका टेन टाइम्स हो गया एनुअलाइज प्रीमियम और 105% ऑफ टोटल प्रीमियम पेड। आपने अगर सात तो तीस हज़ार का किया है और आपने आ, सात साल की पॉलिसी ली हुई है तो सात तरीक इक्कीस, दो सौ दो लाख दस हज़ार रुपये, टू पॉइंट वन ज़ीरो। तो इन तीनों में जो हायर है आपको भी दिख रहा होगा कि दस लाख रुपए हायर है, तो इन तीनों में जो भी हायर अमाउंट होगी वो आपको डेथ डेथ बेनिफिट आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से इलस्ट्रेशन से आपको समझ में आ गया होगा। अब high sum assured discount, high sum assured discount भी कभी-कभी ऑफर करती है अपने अपने कस्टमर्स के लिए कि अगर आपका सम अश्योर्ड दस लाख या उससे ज़्यादा होता है तो आपका जो हाई सम अश्योर्ड डिस्काउंट है वो भी इस पॉलिसी में मिल सकता है, जिसका डिस्काउंट आपका पाँच परसेंट तक ऑफर करती है कंपनीज। पॉलिसी लोन की बात करते हैं कि कभी-कभी कभी लोगों को ऐसी ज़रूरत पड़ती है कि उन्हें ये प, उन्हें पॉलिसी तोड़ाने के तोड़ाने के लिए वो पहले ही आगे बढ़ जाते हैं। बट मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि आपको जो ये पॉलिसी मिल रही है उसमें आपको अगर लोन चाहिए तो आप अस्सी परसेंट तक जो भी आपने प्रीमियम पे किया है, अपने प्रीमियम पेमेंट और जो भी आपने किया है पॉलिसी अमाउंट, उसका आप अस्सी परसेंट तक लोन ले सकते हैं और लोन का इंटरेस्ट भी आपका चौदह परसेंट पर एनम के हिसाब से होता है। तो आपको जो इंटरेस्ट देना पड़ेगा वो चौदह परसेंट पर एनम देना पड़ेगा और आप अपने पॉलिसी पर ही लोन ले सकते हैं, जो कि आपके लिए एक पहले से ही एक एसेट का काम करती है। तो ये अच्छे फीचर्स हैं जो मैंने अभी तक बताए। अब हम आते आगे आते हैं कि कुछ टर्म्स एंड कंडीशन पे कि जब भी आप ग्रेस पीरियड के बारे में आ, आ, सुने होंगे तो ग्रेस पीरियड वो चीज़ होती है कि जब आपकी पॉलिसी का ड्यू डेट आता है तो ड्यू डेट पे कभी कभी आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे कंडीशंस में अगर जब आप ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो अगर आपका monthly, हाफ ईयरली या quarterly बेसिस पे है तो आपको तीस दिन का ग्रेस पीरियड मिलता है। तो मतलब सपोज़ करिए कि आपका नेक्स्ट मंथ जो भी ड्यू डेट होगी, अगर आप monthly बेसिस पे हैं या quarterly बेसिस पे हैं या हाफ ईयरली बेसिस पे हैं तो आपको तीस दिन का टाइम मिलेगा। उस तीस दिन के अंदर अगर नहीं छूट गया है, ड्यू डेट आपकी छूट गई है, तो ड्यू डेट से आपका तीस दिन का और एडिशनल टाइम मिलेगा, उसमें आप अपने प्रीमियम पॉलिसीज़ को पे कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपकी पॉलिसी लैप्स हो जाएगी। और अगर आपका एनुअल मोड पे है तो आपको पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड मिलेगा और आप अगर आपने पंद्रह दिन में नहीं दिया तो आपकी पॉलिसी लैप्स हो गई, हो जाएगी। तो यहाँ पे वही जो मैंने बताया, पॉलिसी लैप्स हो जाने के बाद आपको कोई भी बेनिफिट जो भी थे सारे बेनिफिट आपके कैंसिल हो जाएंगे, आपका कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाएगा और आपका जो भी अमाउंट है वो लैप्स कर जाएगा। अगर आपने मिनिमम दो साल प्रीमियम नहीं पे किया है, अगर आपने पॉलिसी सात साल के लिए तो आपको मिनिमम दो प्रीमियम पे करना, और अगर आपने दस पीपीटी की पॉलिसी ली हुई है तो आपका मिनिमम तीन प्रीमियम पे करना मैंडेटरी है, अदरवाइज़ आपको कोई भी अमाउंट नहीं मिलेगा, आपकी पॉलिसी लैप्स कर जाएगी। अब हम आगे बढ़ते हैं कि अब हम आगे बढ़ते हैं पेडअप। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप चार या पाँच प्रीमियम पे कर चुके होते हो, उसके बाद कभी-कभी आप आगे का प्रीमियम नहीं पे कर पाते हो, तो आपकी जो भी वैल्यू है वो उसकी एक पेडअप वैल्यू बन जाती है, और वो जो आपका मैच्योरिटी टर्म जो भी था उस मैच्योरिटी टर्म पे विद इंटरेस्ट जो भी आप I R D A के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग इंश्योरेंस कंपनी आपको पे करती है, उस कंडीशन में आपकी पॉलिसी होल्ड हो जाती है। और पेड अप होने पर जितना भी अमाउंट आपने दिया है उसी के अकॉर्डिंग आपका सम अश्योर्ड प्रोपोर्शनेट हो जाता है, और आपका जो भी प्रीमियम अमाउंट जो आपने पे किया उसमें जो चार्जेस हैं वो सारे चार्जेस कट के आपकी पेड अप वैल्यू बन जाती है, जो कि आपको मैच्योरिटी डेट पर मिलती है। अब हम आते हैं रिवाइवल पे। रिवाइवल के बारे में जानते हैं कि रिवाइवल वो टर्म है कि जब आपने दो साल या तीन, दो साल आपने पॉलिसी जमा की, अगर सात साल का है टर्म आपका पीपीटी का, या आपने दस साल का तो, तो आपने तीन साल जमा किया, या सपोज़ करिए आपने चार साल जमा किया, उसके बाद आप किसी वजह से दो साल नहीं जमा कर पाए, लेकिन आप पॉलिसी को कंटिन्यू करना चाहते हैं, फिर से आप पॉलिसी को चलाना चाहते हैं, तो इस, इस कंडीशन में आप अपने पॉलिसी को वापस ज़िंदा कर सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं रिवाइवल। तो रिवाइवल करा के आप अपनी पॉलिसी को ज़िंदा कर सकते हैं। उसके उसके लिए आपको कुछ इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, कुछ एक्सपेंस आपके जो होते हैं, जो भी चार्जेस होते हैं इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू, वो चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं जो भी आपने पॉलिसी का प्रीमियम नहीं पे किया उसके साथ। तो जब सपोज़ करिए आपने तीन साल प्रीमियम पे किया, चौथा पाँचवा आपने नहीं किया, तो आपको दो साल के अंदर, दो साल आपने प्रीमियम, सपोज करिए डेढ़ साल आपने प्रीमियम नहीं पे किया, तो उसके जो भी चार्जेस होंगे, जो भी उन चार्जेस के साथ साथ इंटरेस्ट के साथ साथ और उस प्रीमियम के साथ साथ आप जब कंपनी में जमा कर देंगे तो आपकी पॉलिसी रिवाइव हो जाएगी। बट यहाँ पे एक कंडीशन है, आपकी पॉलिसी जो भी आपने रोकी है, आपने प्रीमियम पे, तो दो साल से ज़्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए। दो साल से ज़्यादा एक्सीड होगी तो यहाँ पे आप रिवाइवल नहीं करा सकते। तो आपको मिनिमम मैक्सिमम जो टाइम मिलेगा रिवाइव कराने का वो दो साल मिलेगा। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं सरेंडर। जब भी आ, कभी पॉलिसी पे की जाती है तो उसकी सरेंडर वैल्यू मिलती है, तो सरेंडर वैल्यू बनती है। तो जब भी आप, मेरा आपसे रिक्वेस्ट होगा कि जब भी आप कभी पॉलिसी कराएं तो कभी भी, भी पॉलिसी को बीच में ना तोड़ाएं। लोग यहाँ पे पॉलिसी कराते हैं तो फिर उसके बाद दस साल का अगर कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो सात साल का दस साल का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो वो बीच में जाके सबसे पहले कोई भी इन्वेस्टमेंट तोड़नी होती है तो वो इंश्योरेंस में जाके तोड़ते हैं। और मैंने हमेशा बोला है कि इंश्योरेंस एक प्रोटेक्शन है, एक कॉन्ट्रैक्ट है कंपनी के साथ जो आपको लाइफ के साथ एक प्रोटेक्शन शील्ड प्रोवाइड करती है, ना कि वो एक इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट के पास लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, अपने वेल्थ को ग्रो कर सकते हैं, बट लाइफ से आपको छेड़खानी नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो एक अनसर्टेन इवेंट है और वो कभी भी हो सकता है। तो उसकी प्रोटेक्शन हमें हमेशा आपको लेनी चाहिए। तो लाइफ इंश्योरेंस एक रिस्क कवर है, उसे कभी भी इन्वेस्टमेंट से कम कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। वो आप, आप अपने के साथ साथ अपने फैमिली के प्रोटेक्शन के लिए लेकर के जाते हो। तो कभी भी मैं नहीं बोलूँगा कि सरेंडर आपको पॉलिसी करानी है, बट आप कभी सरेंडर कराते हैं, कभी ऐसी सिचुएशन पड़ गई कि आपको सरेंडर कराना ही कराना है, तो इस कंडीशन में अगर आपने दो साल तक प्रीमियम पे किया है, जो अगर आपका सात साल का टर्म है प्रीमियम प्रीमियम पेइंग टर्म, और तीन साल का आपने प्रीमियम पे किया है, अगर आपका दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है, तब आपका जो भी सरेंडर वैल्यू है वो आपकी सरेंडर वैल्यू मेंटेन हो जाएगी। और सरेंडर वैल्यू की जो कैलकुलेशन है वो आप इस गारंटीड सरेंडर वैल्यू के चार्ट से देख सकते हैं कि अगर आपने सात, यहाँ पे आपने सात दस का अगर आपने चूज़ किया है प्लान यहाँ पे, तो उस बेसिस पे आपको कितना हर साल में कितना आपका सरेंडर वैल्यू मेंटेन होगी जो भी प्रीमियम की। और ये हमेशा याद रहे आपको कि सरेंडर वैल्यू कभी भी आपके जितना आपने प्रीमियम पे किया उससे कभी भी एक्सीड नहीं करती है। तो आपकी जो भी सरेंडर वैल्यू बनेगी वो हमेशा आपके जो टोटल प्रीमियम पेड होते हैं वो आप उससे कम ही होती है। और मैक्सिमम जो सरेंडर वैल्यू है वो आपकी मैक्सिमम डेट पर नाइन्टी परसेंट तक होती है। तो अब हम आते हैं, आगे बढ़ते हैं, Tax बेनिफिट के बारे में बताते हैं कि 80C का Tax बेनिफिट आपको Income Tax Act 1961 के थ्रू आपको मिलता है, जो कि सभी का एक मेजर पॉइंट सोर्स होता है कि वो अपने इन्वेस्टमेंट भी वो इसलिए करते हैं कि उनका Tax बेनिफिट मिलता है 80C के थ्रू। तो आपको जो भी अमाउंट आप पे करते हैं वो आपका पूरा टैक्स टैक्स में आपका 80C के थ्रू उसका आपको डिडक्शन मिलता है और साथ ही साथ आपको जो अमाउंट मिलती है वो एट सेक्शन टेन टेन डी के साथ आपका एग्जेम्प्ट होता है। तो मतलब आपकी जो भी मैच्योरिटी अमाउंट है उसमें आपको कोई भी अमाउंट पे नहीं करना पड़ता। अब यहाँ देखते हैं, आपको दिख रहा होगा cancellation in free look period. Free look period ये होता है कि जब आप कभी डायरेक्टली ऑनलाइन अगर परचेज़ करते हैं या आप डायरेक्ट जा कर के परचेज़ करते हैं तो आपको जो भी बॉन्ड रिसीव होता है, बॉन्ड रिसीव होने के पंद्रह दिन और तीस दिन अगर आप डिस्टेंस मोड से ले रहे हैं, अगर आप डिस्टेंस मार्केटिंग के थ्रू ले रहे हैं, जिसका आपको नीचे आपको डिस्टेंस मार्केटिंग नीचे एग्जांपल दिया दिया हुआ है। और डिस्टेंस मार्केटिंग बारे में ये बता दूं कि आप टेलीफोनिकली मीडियम से ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू या डायरेक्टली लिंक के थ्रू अगर आप बाई कर रहे हो तो आपको तीस दिन का टाइम मिलता है। आप तीस दिन के अंदर अगर आप, आपको वो पॉलिसी से आप सेटिस्फाइड नहीं हैं, आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप उसे कैंसिल करा सकते हैं। अदरवाइज़ आप डिस्टेंस मोड से अगर नहीं बाई कर रहे हैं तो आपको पंद्रह दिन का समय मिलता है। जब भी आपको बॉन्ड रिसीव होता है उस बॉन्ड रिसीव होने के पंद्रह दिन के अंदर आप उस पॉलिसी को कैंसिल करा सकते हैं। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को क्लोज़ करता हूँ। होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एक बहुत ही अच्छा प्लान था HDFC Life Classic Assure Plus. अगर आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी भी हमारे वीडियो को या हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एटलीस्ट लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हम इसी तरीके से आपको सारी प्लान्स के बारे में बताते रहते हैं, रेगुलरली इन्वेस्टमेंट के प्लानिंग आइडियाज़ बताते रहते हैं, जिसके जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो थैंक यू सो मच. इसी के साथ मैं इस वीडियो को क्लोज़ करता हूँ।